Welcome to my channel, इस वीडियो में हम इस question को solve करेंगे, हमार पास statement क्या है find remainder, हमने remainder find out करना है when, xq plus 3x plus 3x plus 1 को divide करेंगे हम x, तो previous वीडियो में मैंने question number 1 का part 1 and 2 solve किया था, इसमें हम लोग ने क्या किया था, इसको equal to 0 कर लिया था, ठीक है, और then x यहीं पर आ था, और plus 1 उदे आके minus 1 हो गया था, अब हमारे पास तो यहां पर ही x, ठीक है, यहां पर क्या था, x plus 1, तो हमने इसको equal to 0 कर दिया था, फिर x minus 1 by 2 था, उसको भी equal to 0 कर दिया था, हमारे पास है, यहां पर x अकेला, तो हम x को भी equal कर देंगे, 0 के, first of all, यहां पर लिख लिएते है solution ठीक है, x को equal to 0 कर दिया, अब हम क्या करेंगे, remainder हमने find out करना है, तो हम यहां पर लिख लिएते है, remainder ठीक है, remainder लिख लिए, अब इसको हम लोग कर देते है, equal px के, px is equal to x q plus 3 x square plus 3 x plus 1, अब जहां जहां x है, हम आपर क्या put करेंगे, 0 put करेंगे, p का p आगया, x की जगा 0 आगया, x की जगा 0, और हमारे पास है, q power में तो वह ऐसी आजएगा, plus 3 क 3 आजएगा, x की जगा 0 आजएगा, power उसकी square हो आजएगा, 3 क 3, x की जगा 0 आगया, plus 1 का 1 आगया, 0 का cube क्या आए 0, 0, 0, 0, 0, 0 को जितनी मर्ज़ी भी times multiply करवा दें, आपस में 0 ही आएगा, यह 0 को किसी भी number से multiply करवा दें, तब भी 0 हैगा, तो 0 की power हमने cube solve की, तो 0 ही आगया, 3 क 3, 0 का square अगा ना हम लोग करते हैं, तो 0 into 0, 0 का square का, यह मतलब है, 0 को 0 से multiply करवा दें, तो 00, 0 क्या आगया, 0 आगया, 3, 0, 0, 0, plus 1 का 1 आगया, bracket solve कर लेते हैं, 3, 0, 0, 0, plus 0, plus 1, 0 में 0 प्लस करें, तो 0 ही आता, जिरो में 1 प्लस कर दिया, तो क्या आजएगा, 1 आजएगा, जब हम multiply करते हैं किसी number को 0 से, तो वो 0 आता है, लेकिन जब हम plus करते हैं, तो वो value आजाती है, जैसे 1 प्लस कर रहें, 0 में, तो क्या आजएगा, 1 आजएगा, तब 0 नहीं आएगा, ठीक है, सब को, हमने plus किया, 1 आगया, तो remainder क्या आगया, 1 आगया, समझ आया, हम लोग ने remainder find out करना था, जब इसको divide करना था, x से, तो हम लोग ने क्या किया, first of all, x को equal to 0 कर दिया, remainder find out करना था, remainder यहाँ पर remainder लिका, इसको equal कर दिया, px के, ठीक है, और जहाँ जाए, x था, वहाँ पर क्या पूट कर दिया, 0, 0 को जब powers उसकी solve की, तो प्लस कर दिया, तो answer 1 आगया, remainder 1 आगया, तो इतना इसी स्था था, होप सो आपको अच्छे से समझा आ गया होगा, आपको वीडियो चला गया